JUS ONE के मान्यवर दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन है। हम JUS ONE की तरफ से आप सभी दर्शकों का स्वागत करते हुए, जैसा कि इस कार्यक्रम का जो प्रस्तुत किया जाता है ताकि हमारी सभ्यता, हमारा साहित्य, हमारा इतिहास, हमारा गौरव, या कह लें कि जो तीनों चीज़ें जो किसी भी व्यक्ति को, उसके व्यक्तित्व को जो संतुलित करती हैं, जिसकी आवश्यकता है, वो है उसका मन, वच, क्रम। इसलिए अगर साधारण शब्दों में कह लें, माइंड, बॉडी एंड सोल, ये तीनों को, इन तीनों के वृद्धि के लिए, इन तीनों को संतुलित करने के लिए ये प्रयास आपके अपने कार्यक्रम के जरिए है। हमें आशा है कि इन सभी पहलुओं पर जो हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी, जो हमारे इतिहास, जो हमारे गौरव, जो हमारी परंपरा, जो हमारे साहित्य और हमारे बहुत ही अमीर गौरवमयी, जिसे हम अपना माजी, पास्ट या विरसा कह लें, वो हमारी एक जो धरोहर है, उसके लिए अगर हम कुछ भी अपना योगदान डाल सकें तो ये एक सार्थक कदम कहा जाएगा। हमें आपसे अपेक्षा है कि आप इस कार्यक्रम के लिए जो भी आप सुझाव देना चाहें, ताकि जिन विषयों को आप हमें बताएंगे, हमारा प्रयास होगा कि हम उन्हीं पहलुओं को लेकर हम आपसे विचार चर्चा कर सकें। आज के इस कार्यक्रम में, जो इस कार्यक्रम की रूपरेखा है, एक घंटे के इस कार्यक्रम में हम पहले कुछ अपनी बात कहेंगे, फिर हम अपेक्षा करेंगे कि हम आपकी बात भी सुने और आपके जो विचार हैं उन्हें हम इसमें सम्मिलित कर एक आगे के लिए मार्गदर्शन के रूप में कुछ मार्ग तय कर सकें। आज हम एक बहुत ही सैद्धांतिक और वैचारिक विषय को लेने जा रहे हैं, वो है Sant SIPAHI का संकल्प। भारतीय धरोहर में, भारतीय इतिहास में, या हम कह लें विश्व के इतिहास में ये द्वंद्व चलता रहा है, संत होना चाहिए या सिपाही होना चाहिए। दरअसल जहां पर इनके सुमेल की आशा थी, जहां पर इनका सुमेल चाहिए था, वहां पर इन दोनों ने अलग-अलग रास्ते अपना लिए। प्राचीन भारतीय संस्कृति में एक बहुत ही अहम एक सिद्धांत दिया गया, एक सिद्धांत की प्रतिपादन उसको किया गया कि जननी जने ता भगत जन कै दाता कै सूर, नहीं तो जननी बांझ रहे काहे गवावे नूर। ये तुलसीदास जी का ये संकल्प था कि जननी ने अगर किसी को जन्म देना है तो वो संत हो या वो सिपाही हो, या सूरमा हो या वो दाता हो। जब यहां पर या की बात आ गई और ये हमारे संकल्प में, हमारे जनमानस में इसका इतना प्रभाव पड़ा कि जिन लोगों ने अध्यात्म को चुना, जिन लोगों ने उस रास्ते को चुना, वो इस रास्ते पर, इस मार्ग पर इतने आगे चले गए कि भक्ति मार्ग में जाते हुए संसार से विरक्त हो गए और विरक्त ही नहीं हुए बल्कि संन्यास ले लिया। सन्यासी होकर यहां तक हो गया कि सन्यास का अर्थ यहां तक उन्होंने इसको मान लिया कि हमारे आसपास, हमारे परिवार, हमारे समाज, हमारी सारे चारों तरफ जो कुछ भी हो रहा है, हम उससे बिल्कुल विलुप्त हो गए हैं, हमें किसी से कोई लेना देना नहीं है। जिन लोगों को ज्ञान था, जो संसार में बहुत कुछ कर सकते थे, वो पहाड़ों की चोटियों पर चले गए या कंदराओं में जा छुपे। ये जो विषम स्थिति आई, उसका नतीजा ये निकला, हमारे सामने है भारतीय इतिहास की ये बात कोई अनहोनी नहीं है। इन सारी बातों से, इन दोनों के, दोनों महान सिद्धांतों के अलग-अलग हो जाने से उसका नतीजा, उसका निष्कर्ष ये निकला कि भारत को 800 बरस तक पराधीनता का मुंह देखना पड़ा, गुलामी का मुंह देखना पड़ा। और गुलामी भी कैसी, किस किस्म की गुलामी थी कि अफगानिस्तान हमारे पश्चिम की तरफ से सीमाओं से पार, बीस-बीस बरस के, अठारह-अठारह बरस के बच्चे, लड़के, नौजवान, जिनकी अभी ठीक से मस भी नहीं फूटी थी, जिन्हें अभी पूरी तरह, जो अभी जवानी में भी कदम नहीं रखा था, वो भेड़े चराने वाले, वो आजड़ी, वो सौ सौ पचास पचास के झुंड लेकर, वो जत्थे लेकर यहाँ पर आते थे और यहाँ की सभ्यता, यहाँ की शालीनता, यहाँ की धरोहर, यहाँ की हर चीज को वो अपने ताकत के जोर पर हाँक कर ले जाते थे। ये इतनी भयावह स्थिति हो गई। और दूसरी तरफ जिन लोगों ने भी वहां से आकर के यहां हमलावर के रूप में आकर के यहां पर उन्होंने अपना घर बना लिया, यहां पर आकर के उन्होंने अपने आप को स्थापित कर लिया। अब इतिहास का ये पन्ना, भारतीय इतिहास का ये पन्ना कितना विचित्र है कि पानीपत में युद्ध हो रहा है। दिल्ली, जिसे हम भारत की दहलीज कह सकते हैं, दहलीज दिल्ली, भारत की दहलीज पर दो ताकतें आपस में संग्रामरत हैं, जूझ रही हैं और एक जो है वो पठान है जो अफगानिस्तान की तरफ से आए हैं और दूसरी तरफ समरकंद से आए हुए वो मुगल हैं और इन दोनों का युद्ध हो रहा है। अब ये जो हमने सिद्धांत देखा कि जननी जनेता भगत जन कै दाता के सूर, या तो हमें केवल सूरमा बनना है, या हमें पराक्रमी बनना है, या हमें युद्ध कौशल में संपन्न होना है, या हमें संसार से विरक्त होकर पहाड़ की कंदराओं में, गुफाओं में और ऊंची चोटियों पर चले जाना है। हमें समाज से कोई लेना देना नहीं है। ये संन्यास का एक ऐसा रूप था जिसने समाज में कई किस्म की विकृति पैदा कर दी। समाज से उनका कोई सरोकार भी नहीं रह गया। मुगलों और पठानों की लड़ाई हो रही है और अगर कहा जाए जो स्थानीय लोग हैं, जो यहां के भारतवासी हैं, जिन्हें अपने गौरवमयी पुरातन इतिहास पर, जो हमें, जिन्हें उन्हें अपने पिछोकड़ पर, जिन्हें अपना गर्व होना चाहिए था, वो इंतजार कर रहे हैं कि दोनों में से जो विजयी होगा हम उसकी पराधीनता, हम उसकी अधीनता स्वीकार करेंगे। ये कितना विचित्र और कितना दुखदाई पहलू है। मुगल पठाना भई लड़ाई, ये मुगलों और पठानों की लड़ाई हो रही है और स्थानीय जनता यहां पर बिल्कुल निष्क्रिय होकर बिल्कुल चुप है।
ये जो स्थिति आई, कभी यहाँ पर नादिर शाह आ रहा है, कभी तैमूर आ रहा है, कभी अहमद शाह अब्दाली के हो रहे हमले हो रहे हैं। जो भी हमलावर इस धरती पर आ रहा है वो छोटे-छोटे झुंड लेकर आता है और यहाँ की सारी संपदा, संपदा, यहाँ की सभी संपदा, धन, माल और यहाँ की इज्जत जो है उसे लूट ले जाता है। गुरु नानक देव जी ने जब ये भयावह स्थिति देखी तो उन्होंने पुकार कर कहा कि पाप की जंज लै काबलों धाया, जोरी मंगे दान वे लालो। पाप के जो, पाप की जो ये बारात है, ये जो पाप की बारात आई है, ये जोरी, जबरदस्ती, सीना जोरी के तौर पर यहाँ की इज्जत, यहाँ की आबरू, इसको सीने के जोर पर यहाँ पर, यहाँ से हाँक कर ले जाना चाहता है। ये जो स्थिति आई कि या सूरमा हो या भक्त हो, और ये स्थिति यहां तक चली गई कि लोगों ने कहना शुरू कर दिया दिलीश्वरो जगदीश्वरो। जिस तरीके से विलायत में, इंग्लैंड में यह कहा गया king can do no wrong, भारतीय सभ्यता, भारतीय समाज ने यह स्वीकार कर लिया कि जो भी दिल्ली पर राज करेगा, जो भी दिल्लीपति होगा, दिलीश्वरो जगदीश्वरों का नारा दे दिया गया। ये एक बहुत ही अजीब स्थिति थी। इस स्थिति पर पहुंचने से पहले हम ये भी भूल गए कि ये देश वो देश था जहां पर केवल बात से नहीं, केवल अध्यात्म से नहीं, बल्कि इन दोनों के सुमेल, सूरमताई, सूरमगति, पराक्रम और भक्ति के दोनों का सुमेल इससे पहले हम देख चुके थे। इसके पहले जो हमने दोनों का सुमेल देखा था, अगर हम उसे एक शब्द में कहें, महाभारत और रामायण इसी धरती पर हुई थी, पर हमने उसको भी भुला दिया, हम उसे भी भूल गए। वहां पर केवल भक्ति से मसलों का हल नहीं हुआ था। अगर वहां पर भी किसी किस्म की कोई विषमताएं या किसी किस्म के अगर कोई बात थी तो उसको भी केवल भक्ति से, केवल बातचीत से, केवल संन्यास से, उस मार्ग से उसको हल नहीं किया गया। वो मार्ग जो हमारे बुजुर्गों ने चुना, जिस मार्ग को इस भारतवर्ष की धरती ने देखा था, उसको भूल गए। और उसका नतीजा ये निकला जो हमने ये देखा कि 800 वर्ष की गुलामी इस देश को झेलनी पड़ी।
इसके बारे में हम आपसे बात करेंगे, हम आपके विचार जानना चाहेंगे कि ये दोनों का सुमेल, क्या संत और सिपाही ये अलग ठीक है या दोनों के सुमेल का नाम पूर्व मान, पूरे संपूर्ण मानव के लिए, सही इंसान के लिए इन दोनों का सुमेल चाहिए। हम एक छोटा सा ब्रेक लेंगे, उसके बाद आपके समक्ष फिर हाजिर होंगे। एक ब्रेक। जननी जनेता भगत जन, कै दाता कै सूर, नहीं ता जननी बांझ रहे, काहे गवावे नूर। मानव को संपूर्ण मानव बनने के लिए क्या उसे केवल भक्ति मार्ग की आवश्यकता है या उसे एक सूरमा, एक सूरवीर होने की आवश्यकता है? क्या ये दोनों अलग-अलग होने चाहिए या दोनों का एक सुमेल बनाकर उसको Sant SIPAHI होना चाहिए? हमारी भारत की प्राचीन धरोहर ने ये या बीच में डाला कि जननी जनैता भक्त जन कै दाता कै सूर, कै का अर्थ या होता है, जिसका नतीजा हमने देखा कि 800 वर्ष की गुलामी इस देश को, इस महान संस्कृति को झेलनी पड़ी। और जब ये कोई भी बीमारी या कोई ऐसी त्रासदी जब एक समय सीमा से बढ़ जाए, तब फिर उसकी आदत पड़ जाती है, फिर उसे उससे निकलने की उसकी इच्छा शक्ति भी समाप्त हो जाती है। इसका नतीजा ये निकला कि यहाँ के जनता ने, यहाँ की सोच ने ये स्वीकार कर लिया, दिल्लीश्वरो जगदीश्वरो। भारत पर हमला किया अहमद शाह, नादिर शाह ने। नादिर शाह अफगानिस्तान से वो एक रेवड़िया था, भेड़े चराने वाला था, रेवड़ चराने वाला था, और उसने यहां पर जब हमला किया तो दिल्लीपति उस समय शाह आलम सेकंड ने, द्वितीय शाह आलम द्वितीय ने अपनी लड़की का रिश्ता उसके साथ करके अपनी जान छुड़ाई।
जब वो लड़के वाले नादिर शाह का बेटा नासर जब वहाँ पर बैठा था तो लड़कियाँ जिस उसकी मंगेतर उसके साथ जो लड़कियाँ थीं, उन्होंने उससे कहा, नासर से कहा कि तुम अपना कुर्सी नामा बताओ, कि तुम अपने परिवार के बारे में बताओ कि तुम्हारा बाप क्या है, तुम्हारा दादा क्या था, तुम अपने खानदान के बारे में बताओ। नासिर सोचने लग गया कि बाप उसका नादिर शाह है और दादा उसका एक भेड़े चराने वाला था। चुप हो गया, बोल नहीं सका। नादिर ने उसको बोल कर कहा, नादिर ने उसे कहा, तुम बता दो, मनम नासर व पिदर नादर व पिदर नादर शमशीर। मेरा नाम नासर है, मेरे बाप का नाम नादर है और उसके बाप का नाम शमशीर है, तलवार है। केवल तलवार के जोर पर जिसमें आध्यात्मिकता समाप्त हो जाए, केवल तलवार रह जाए, तब वो चंगेजी रह जाती है, तब वो जुल्म हो जाता है। पर केवल अगर शक्ति विहीन हो गया और उसके पास केवल आध्यात्मिक शक्ति है, तब हमने ये देखा है किस तरीके से उसकी सारी चीज समाप्त कर दी जाती है, उसके सिद्धांत भी समाप्त कर दिए जाते हैं। शारीरिक तौर पर जो गुलामी, जो पराधीनता है, उसकी आत्मा को भी पराधीन कर देती है। इस चीज को देखते हुए गुरु गोबिंद सिंह जी ने यह कहा, धन जियो तेह को जग में मुख ते हर चित्त में जुद्ध बिचारे। पूर्ण मनुख, पूर्ण मनुष्य वो है, धन जियो तेह को जग में मुख ते हर चित्त में जुद्ध बिचारे। जो मन में प्रभु की लालसा रखे, जो एक तरफ अपने अंदर अध्यात्म को रखे और दूसरी तरफ जो धर्म युद्ध के लिए तैयार हो। उन्होंने जो असूल दिए, जो उन्होंने नियम दिए, उसमें ये कहा, खखंड बिहंडंग खलदल खंडंग अतरण मंडंग बरबंडंग भुजदंड्य खंडंग तेज प्रचंडंग जोध अमंडंग भान प्रभंग सुख संता करणंग दुर्मत दरणंग असरणंग जय तेगंग सिरी जय तेगंग सिरी जय तेगंग। ये संत और सिपाही का जो सुमेल उन्होंने दिया, उन्होंने ये भारत की पराधीनता, भारतीय संस्कृति की जो त्रासदी, उसको जब उन्होंने देखा, जिसको गुरु नानक देव जी ने अंकित किया कि बाबर वाणी फिर गई कोयर न रोटी खाए, जब उन्होंने यहाँ पर जिस तरीके से देखा, तब उन्होंने श्री अकाल तख्त साहब की सिरचना भी की। हालांकि इसके पहले भारतीय उस परंपरा, उस संस्कृति को भूल गए थे। जब इसी धरती पर दो इतने महान युद्ध हुए, एक रामायण और एक महाभारत जिसके लिए महाकाव्य भी रचे गए। और वहाँ पर भी चाहे इन उसके कारण कुछ भी हो, चाहे वो कारण एक परिवार की कलह थी, चाहे उनके साथ अन्याय था, अगर महाभारत में अगर पारिवारिक तौर पर अगर उनके जो बनता हिस्सा था उस पर अगर उनके साथ अन्याय हुआ, जो कि उन्हें पाँच गाँव तक देने के लिए तैयार नहीं हुए, उन्हें अपने राज्य में शामिल करने की बजाय उन भाइयों के साथ अन्याय किया गया, पर उसके बावजूद वो सिर्फ पाँच गाँव की मांग कर रहे थे, वो उन्हें नहीं दिया गया। चाहे इसकी शुरुआत यहाँ से हुई, चाहे रामायण की शुरुआत का कारण वो भी अलग था, पर आखिर में जब इसका नतीजा निकालना था, जब इसका निष्कर्ष निकलना था, तब हमने देखा कि जो युद्ध कौशल जिस तरीके से इस धरती पर वो भयावह युद्ध हुए, जितने भी अवतार इसके पहले हो चुके थे वो सभी शस्त्रधारी थे। जितने भी इसके पहले महापुरुष हमने देखे वो सभी शस्त्रधारी थे। और तो और महात्मा बुद्ध का भी जो एक विराट रूप जो देखा जाता है, वो भी उनके हाथ में एक दोधारी तलवार या दोधारा खंडा है। पर लगता है हजारों बरस की गुलामी ने उस सारी चीज को समाप्त कर भारतीयों को पूरी तरह शस्त्र विहीन कर दिया गया। और उसी धरती पर जब दोबारा तकरीबन पंद्रहवीं और सोलहवीं सदी में जब ये 400-500 बरस की गुलामी थी, उसको दूर करने के लिए हालाँकि कुछ-कुछ छोटे-छोटे हिस्सों में कुछ उसके विरोध भी हुए। अगर जिस तरीके से महाराणा प्रताप ने संग्राम किया, चढ़चेतक पर तलवार उठा रखता था भूतल पानी को, राणा प्रताप सिर काट काट करता था सफल जवानी को, वो एक युद्ध कौशल वहाँ पर हुआ। पर दूसरी तरफ जो आम जनता थी, जिनके हाथ में कुछ था, उन सभी ने इस देश में पराधीनता स्वीकार कर ली थी। पर पंजाब की इस धरती पर जिस तरीके से छोटे से 200 साल में जितने भयावह युद्ध हुए, जिस तरीके से उन्होंने वो सिद्धांत दिया कि यहाँ पर जर के लिए, जोरू के लिए और ज़मीन के लिए नहीं, बल्कि केवल और केवल आज़ादी के लिए, हमारी शारीरिक और मानसिक आज़ादी के लिए जो संग्राम, जो रणभेरी पंजाब में छेड़ी गई, जिसको, जिसकी अगुवाई गुरु नानक देव जी के उन सिद्धांतों ने की, और जो इतने बड़े संग्राम हुए और जिसका नतीजा ये निकला कि अध्यात्म के उस केंद्र श्री हरमिंदर साहब के सामने, दरबार साहब गोल्डन टेम्पल में उसके सामने एक अकाल तख्त साहब की सृजना भी की गई। अकाल तख्त वो स्थान था मीरी और पीरी का, जहाँ से अध्यादेश कह लिया जाए, जिसे राजनीतिक तौर पर अगर कहा जाए राजनीतिक पॉलिटिकल ऑर्डिनेंसेस वहाँ से जारी हुए और वहाँ पर नगारे भी बजाए गए, वहाँ पर फौजें भी इकट्ठी की गई और पराधीनता को दूर करने के लिए वहाँ से रणभेरू, रणसिंगा बजाकर इस गुलामी को दूर करने के लिए एक आवाहन किया गया। और उसका नतीजा जो है वो आपने देखा कि किस तरीके से गुरु गोविंद सिंह जी ने आखिर में जो आदेश दिया, जो उन्होंने एक नारा दिया, जो पैगाम दिया, वो ये था, सिरमुख भणियो गरीब निवाज, शस्त्रन के अधीन है राज, जो न धरें तिस बिगड़े काज, राज बिना न धर्म चले हैं, धर्म बिना सब दले मले हैं। ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट और अहम है कि राज बिना न धर्म चले हैं, धर्म बिना सब दले मले हैं। अगर धर्म नहीं होगा तब ये राज भी नहीं रह सकता, तब सब चीज़ बेकार है। इसी बात को इकबाल ने अपने लफ्ज़ों में, अपने अंदाज में कहा कि जलाले patshahi हो या हो जमहूरियत का तमाशा, जुदा हो दी सियासत से तो रह जाती है चंगेज़ी। एक अच्छी बात ये हुई, ये जो टकराव की स्थिति आई, इससे एक निष्कर्ष यहाँ की जनता ने ये लिया कि केवल Sant बन जाने से काम नहीं चलेगा और केवल तलवार ले लेने से भी बात नहीं बनेगी। इन दोनों का सुमेल, इन दोनों का समायोजन करके हम कुछ हासिल कर सकते हैं। पर पिछली सदी में हमने फिर देखा, जब हम फिर चौराहे पे खड़े थे, हम फिर हमारे सामने एक द्वंद्व वाली स्थिति थी, वहाँ पर फिर ऐसी स्थिति आ गई। जब अंग्रेज़ों की गुलामी थी, जब हमें उस पराधीनता से अपने आप को जब आज़ाद करना था, हमने देखा 1942 में जब इस भारतवर्ष की भूमि को आज़ादी की एक राह नजर आ रही थी, तब यहाँ पर कुछ राजनीतिक नेताओं ने ये आह्वान दिया कि हमें सेना का बहिष्कार करना चाहिए।
अगर ये बात हो जाती, अगर ये बात हो जाती, अगर ये बात मान ली जाती, तब उसका क्या नतीजा निकलना था, उसका अंजाम क्या होना था, ये एक और भयावह स्थिति थी। हम चंद मिनटों में आपके साथ उस बात को विचार के हम आपकी कॉल्स लेंगे। आप हमें इस ब्रेक के बाद seven one eight seven eight six two two five five पर आप हमें कॉल कर सकते हैं। Seven one eight seven eight six two two five five पर आप हमें फ़ोन करके अपने विचारों से अवगत करा सकते हैं। हमें आपकी कॉल का इंतज़ार रहेगा। एक छोटा सा ब्रेक। JUS ONE के दर्शकों का अभिनंदन है, एक बार फिर आपका स्वागत है। हम बात कर रहे थे Sant SIPAHI के संकल्प पर कि हमें केवल Sant बनना है या हमें SIPAHI बनना है। हमने पुराने इतिहास, हमारी पुरानी परंपरा, हमारी पुरानी सभ्यता और उसके ह्रास, उसके क्षीण होने के कारण और उसके बाद आठ सौ वर्ष की पराधीनता के कारण हमने देखे जब इन दोनों का सुमेल ना होकर ये दोनों मार्ग अलग-अलग चलने लग गए, तब जो स्थिति आई उसका नतीजा था। इसी बात को हम फिर उसी कगार पर पिछली सदी के बीचों बीच मध्य में हम फिर ऐसी स्थिति में थे। द्वितीय विश्व युद्ध के समय जब हमें आज़ादी का, स्वाधीनता का हमें कुछ मार्गदर्शन हमें मिल रहा था, उस समय हमने एक बार फिर देखा, हम फिर उसी स्थिति में पहुंच गए। हम इस पर आपसे विशेष चर्चा करेंगे, पर आप हमें स्टूडियो के दिए हुए नंबरों पर seven one eight seven eight six call या seven one eight seven eight six two two five five पर अगर आप हमें कॉल कर सकते हैं, उसके बारे में हम आपके विचार जानना चाहेंगे ताकि और आने वाले कार्यक्रम हम उसकी दिशा निर्देश कैसी हो, उसकी दिशा क्या हो, इसके बारे में हमें आपके विचारों का, या आप हमें info at Jas broadcasting dot com पर या LAMBA at Jas broadcasting dot com पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। तो हम जैसे आपसे विचार कर रहे थे कि जब 1942 में द्वितीय विश्व युद्ध के समय जब एक बार फिर ये मांग उठी कि सेना में भारतीयों को भर्ती होना चाहिए या नहीं, तब भारत की एक राजनीतिक, एक अहम राजनीतिक दल ने ये मांग रखी कि हमें सेना का, सेना की भर्ती का बिल्कुल बहिष्कार कर देना चाहिए। तब इस पर दुफेड़, जनमानस दुफेड़ था। पंजाब की लीडरशिप ने, पंजाब की राजनीतिक जो उस समय पार्टी थी, शिरोमणि अकाली दल, उसकी अगुवाई मास्टर तारा सिंह उस समय कर रहे थे। उन्होंने खुले तौर पर आह्वान किया कि हम देख रहे हैं कि आने वाले समय में, बहुत थोड़े समय में अंग्रेजों को हिंदुस्तान छोड़ना पड़ेगा, भारत को छोड़कर जाना पड़ेगा। एक तरफ मुस्लिम लीग थी जिन्होंने खुलेआम ये आह्वान किया था कि हमें फौज में ज्यादा से ज्यादा गिनती में भर्ती होना चाहिए। दूसरी तरफ राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने ये आह्वान दिया कि हमें सेना का पूर्ण तौर पर बहिष्कार करना चाहिए। तब उस समय मास्टर तारा सिंह ने ये बात कही कि आने वाले समय में हम देख रहे हैं अंग्रेज जब यहां से छोड़कर जाएंगे तब इसका सारे का सारा दारोमदार जो है, हमारा सारा भविष्य, उसमें सेना का रोल, सेना की भूमिका बहुत ही महत्वपूर्ण होगी। तब उस समय शिरोमणि अकाली दल ने ये आह्वान किया कि हमें ज्यादा से ज्यादा गिनती में भारतीय सेना में भर्ती होना चाहिए। वो निर्णय कितना सही था अब ये कहने की आवश्यकता नहीं। अगर उन्नीस सौ सैंतालीस में जिस तरीके से कबायलियों के नाम पर वो हमला हुआ पाकिस्तान की तरफ से, जब वो आक्रमण हुआ, अगर भारतीय सेना में 1942 में वो भर्ती हुए, वो अफसर, वो जनरल ना होते, तब इतिहास में एक और अगर का इजाफा हो जाना था, एक और अगर इतिहास में फिर जुड़ जाना था। उन्नीस सौ सैंतालीस में, 1942 में वो हुई भर्ती उन्नीस सौ सैंतालीस में काम आई और वही 1942 की भर्ती थी जो कि 1965 के युद्ध में भी और 1971 तक वो जो भर्ती थी वो काम आई। अगर वो ना होता तब हमारी स्थिति कैसी हो सकती थी। हम देखते हैं, हम देख रहे हैं कि ये दोनों का सुमेल जरूरी है। अगर हमारे पास शक्ति नहीं है। अगर शक्ति विहीन व्यक्ति वो भक्ति भी नहीं कर सकता। इस भक्ति और शक्ति के सुमेल, इस Sant SIPAHI के सुमेल हमें प्रसन्नता है कि न केवल भारत बल्कि विश्व में जहां भी अगर शांति की स्थापना है वो शक्तिवान पुरुष ही शक्ति शांति की स्थापना भी कर सकता है। सो हमने पुरानी संस्कृति, उसके कारण, हमारी पराधीनता के कारण इन दोनों विषयों के, इन दोनों अलग-अलग धाराओं के सुमेल की हमने बात की। हमें इंतज़ार है आपके विचारों का और इसके अलावा और किन बातों पर हम बात करें। हम प्रयास करेंगे अगर हमें आपकी कॉल्स मिल सकें। Hello, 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 hello. हमें खेद है, हमारी कुछ लाइनें डिस्टर्ब हैं जिसकी वजह से हम आपकी कॉल्स नहीं ले पा रहे जी। तो हम जो आपसे बात कर रहे थे कि जिस तरीके से Sant SIPAHI का जो संकल्प था जिसे तकरीबन भुला दिया गया था, तब सत्रहवीं सदी में इस बात को फिर दोबारा प्रज्वलित किया गया और गुरु गोबिंद सिंह जी ने जो सिद्धांत उसमें प्रतिपादित किए, उन्होंने ये आदेश दिया, यह मोर आज्ञा सुनो तुम प्यारे, बिना शस्त्र के संग न देवो दीदारे। ये मेरा आदेश है कि बिना शस्त्र के संग न देवो दीदारे। और ये कहा, बिना शस्त्र के संग नरंग भेड़ जानो, गहे कान ताको किते ले सिधानो। अगर तुम इन शस्त्र और केशों के बिना हो तो इसी तरीके से तुम जान लो, जैसे कोई भेड़ को मूंड दिया जाए तो उस भेड़ को कसाई खाने ले जाया जाता है। इसके पहले इस चीज को उन्होंने अपने जीवन में ढाला। न केवल उन्होंने खुद उस चीज को अमल में लाए, बल्कि अपने मासूम बच्चों को भी उन्होंने चमकौर की जंग में जिस तरीके से उन्होंने वो युद्ध के मैदान में जो पराक्रम दिखाए, जो युद्ध गुरु गोबिंद सिंह जी के समय में चमकौर की गढ़ी में जो जंग हुई, जो कि एक कच्ची गढ़ी थी, एक कच्ची छोटी सी हवेली थी जिसमें ये चमकौर की जंग हुई। एक तरफ दस लाख की फौज थी और दूसरी तरफ उस गढ़ी में, उस कच्ची गढ़ी में केवल चालीस सिख थे जो गुरु गोबिंद सिंह जी के साथ में थे।
और उस मैदान जंग में जिस ढंग से जो युद्ध हुआ वो दुनिया के इतिहास में शायद उसकी मिसाल नहीं मिलती। अगर बाद में कह लिया जाए तो उसी तरीके की एक गढ़ी से दूसरी गढ़ी तक जो सारागढ़ी में जो पराक्रम दिखाए भारतीय सेना की उस टुकड़ी ने, वहां पर भी चंद एक फौजी थे और तकरीबन दस हजार की सेना, कबायली सेना थी, उनका मुकाबला उन्होंने किया, मगर उन्होंने गढ़ी को नहीं छोड़ा। हम प्रयास करेंगे उस चमकौर की गढ़ी और सारागढ़ी की बात करते हुए हम आपकी अगर कॉल्स ले सकें। हेलो, हाँ जी बताइए कौन बोल रहे? हेलो, हाँ जी आप लाइन पे हैं, कौन है बताएंगे आप अपना?
हेलो।
जी
हाँ जी डॉक्टर साहब, मैं अमरदीप बोल रहा जी।
हाँ जी बताएं कौन बोल रहे हैं? धन्यवाद। हेलो, हेलो,
ਹੈਲੋ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ।
हाँ जी सत श्री अकाल,
ਸਰ ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਜੀ?
कौन बोल रहे ਵੀਰ ਜੀ?
ਇਹ ਰਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਬੋਲਦਾ ਜੀ।
हाँ जी ਰਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੱਸੋ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਬਾਰੇ?
ਅਸੀਂ ਬਸ ਸੋਚੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਕਰਨੀ ਸੀ।
ਚਲੋ ਜੀ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਤੁਹਾਡੀ, thank you, ਓਕੇ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਤੁਹਾਡੀ ਸ਼ੁਕਰੀਆ जी।
ਅ ਵਧੀਆ ਤੁਹਾਡਾ ਚੈਨਲ ਨਵਾਂ।
सो हम आपसे बात कर रहे थे चमकौर की जंग में, चमकौर की गढ़ी से लेकर सारागढ़ी तक का जो ये दो कांड हुए। चमकौर की जड़ी में, गढ़ी में केवल उस गढ़ी में गुरु गोबिंद सिंह जी थे और उनके साथ में वो चालीस सिख थे, और दूसरी तरफ बाहर दस लाख की फौज थी, जिसका हवाला खुद गुरु गोबिंद सिंह साहब ने दिया है कि दह लख बरायत बरूं बेखबर, गुरसना चकारे कुनद चहल नर के दह लख बरायत बरूं बेखबर। वो गढ़ी में किस तरीके से ये Sant और SIPAHI के संकल्प का जो ये सुमेल किया गया, इसके बारे में हम एक छोटे से ब्रेक के बाद बात करेंगे। आप हमें स्टूडियो के नंबरों पर seven one eight seven eight six two five two five पर, double two double five, two two five five, seven one eight seven eight six two two five five पर या seven one eight seven eight six call पर आप हमें फ़ोन कर सकते हैं और आप अपने हमें अपने विचारों से अवगत भी करा सकते हैं। इसके अलावा आप हमें info at Jas broadcasting dot com या LAMBA at Jas broadcasting dot com पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। हम एक छोटा सा ब्रेक लेंगे, उसके बाद हम अपने इस कार्यक्रम के अंतिम चरण में पहुंचेंगे।
ब्रेक के बाद JUS ONE के दर्शकों का स्वागत है। हम बात कर रहे थे दो महान सिद्धांतों की जो इस धरती से प्रतिपादित हुए। एक था जननी जने ता भगत जन कै दाता कै सूर, नहीं ता जननी बांझ रहे काहे गवावे नूर। अगर मां ने जन्म देना है तो किसी भगत को जन्म दे या किसी सूरवीर को जन्म दे, या की बात थी। दूसरी तरफ यह सिद्धांत था कि धन जियो तेह को जग में मुक्ते हर चित्त में जुद्ध बिचारे। मनुष्य को संपूर्ण मनुष्य बनने के लिए उसको Sant SIPAHI का रूप धारण करना पड़ेगा। ना उसे केवल, ना केवल Sant बनना पड़ेगा, ना उसे SIPAHI बनना पड़ेगा, बल्कि इन दोनों का सुमेल का नाम ही उसे धारण करना पड़ेगा। इस सिद्धांत के पहले, ये धन जियो के सिद्धांत के पहले केवल जो अध्यात्म पर मार्ग पर चलने वाले, जिन्होंने शारीरिक तौर पर अपने बल प्रयोग को बिल्कुल तर्क कर दिया, छोड़ दिया, उसका नतीजा हमने देखा, हमें 800 वर्ष की गुलामी झेलनी पड़ी। दूसरी तरफ जब हाथ में तलवार ली गई, जब हाथ में शमशीर ली गई, तो जिस तरीके से भाई दया सिंह जी ने कहा था, धर लूंगा अब एक एक को शमशीर के सामने, आगे रख दूंगा सीना और जिगर दिल चीर के आगे, दुनिया तो झुकी फिरती है तकदीर के आगे, ये तकदीर भी झुक जाएगी मेरे तीर के आगे, ये दोधारा खंडा जो देर से बेकार पड़ा था, सब जंग उतर जाएगा जो इस पे चढ़ा था। हम एक कॉल लेंगे। हेलो, हेलो जी, सत श्री अकाल।
ਹੈਲੋ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ।
कौन बोल रहे जी?
ਮੈਂ ਮਨਜੀਤ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਜੀ।
हाँ जी मंजीत जी, बताएं।
ਮੈਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੁਣ ਰਿਹਾ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਜੀ।
ਜੀ ਜੀ, ਕੁਝ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ, ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਬਾਰੇ?
ਅ ਤੁਸੀਂ ਉਹ, ਅ, ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਬਾਰੇ, ਚਮਕੌਰ ਸਾਹਿਬ ਬਾਰੇ ਜਿਹੜਾ ਦੱਸ ਰਹੇ ਆ, ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ। ਉਹਦੇ ਵਿਆਖਿਆ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਲੱਗੇ, ਬਹੁਤ ਚੰਗੀ ਗੱਲ ਹੈ ਜੀ।
ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਸਾਡੀ ਵਿਰਾਸਤ ਹੈ ਔਰ ਸਾਡੀ ਮਜਬੂਰੀ ਇਹ ਹੋ ਗਈ ਕਿ ਇਹ ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਹੋਇਆ। ਆਖਰ ਇਸ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇਸ ਮਹਾਨ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਤਨੀ ਵੱਡੀ ਗੁਲਾਮੀ ਦੀਆਂ ਜੜ੍ਹਾਂ ਕੱਟਣ ਲਈ ਇਹ ਚਮਕੌਰ ਦੀ ਜੰਗ ਜਿਹੜੀ ਹੋਈ, ਉਹਦਾ ਮਕਸਦ ਕੋਈ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਕੋਈ ਆਪਣਾ ਰਾਜ ਕਾਇਮ ਕਰਨਾ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਸ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਗੁਲਾਮੀ ਨੂੰ ਦੂਰ ਕਰਨਾ, ਮਾਨਵਤਾ ਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦਿਵਾਉਣਾ ਸੀ। ਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਜੇ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਉਹ ਸਾਡਾ ਮਕਸਦ ਹੈ, ਤੇ ਜੇ ਅਸੀਂ ਦੱਸ ਸਕੀਏ। ਜੀ Thank you.
ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਲੱਗਾ, ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸ ਰਹੇ ਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਜੀ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਦੀ ਜੀ।
जी ठीक है जी, thank you, शुक्रिया। सो, हम बात कर रहे थे चमकौर की जंग की, जो चमकौर की उस कच्ची गढ़ी से जो सफ़र शुरू हुआ, जो सारागढ़ी तक गया और जिसने देखा कि 1942 में उसी मार्ग पर चलते हुए जब पंजाब की लीडरशिप ने, उस समय की राजनीतिक लीडरशिप ने यह निर्णय लिया कि हमें भारतीय सेना में बढ़ से ज़्यादा से ज़्यादा गिनती में हमें भर्ती होना चाहिए। वो जो सेना में भर्ती हुए उसका फल हमने 1965, 1971, 1947, 1965 और 1971 की जंग में हमने देखा। चमकौर की गढ़ी की हम बात कर रहे थे, हम चाहेंगे कि उसका दृश्य हम आपसे जरूर बात करें। चमकौर की उस जंग में गुरु गोबिंद सिंह जी के साथ में केवल 40 सिख थे, दूसरी तरफ 10 लाख की फौज थी। और जब ये जंग हुई तो वहां पर लड़ने के लिए गुरु गोबिंद सिंह जी के बड़े साहिबजादे अजीत सिंह, उन्होंने जब इजाजत मांगी, आज्ञा की, उनसे इजाजत मांगी, तो उन्होंने गुरु गोबिंद सिंह जी ने कहा, बेटा तुम लड़ सकोगे? तो उन्होंने कहा, सरहंद में दी भाइयों ने जान नहीं है, क्या हमको धर्म युद्ध का कुछ ध्यान नहीं है, बंदे को छुरी खाने का अरमान नहीं है, लड़ना नहीं आता हमें मरना तो है आता, खुद बढ़ के गला तेग पे धरना तो है आता। उस समय गुरु गोबिंद सिंह जी ने कहा, रूठो ना खुदारा नहीं रोकेंगे कभी हम, मरने से किसी यार को हमने नहीं रोका, अब देखिए सरकार को हमने नहीं रोका। हमने कहा था बाप को जा दीजिए धर्म पर, लो अब आपको कहते हैं कि जा दीजिए धर्म पर। ले दे के तुम ही थे मेरे बेड़े के खवैया, सर भेंट करो ताकि धर्म की चले नैया। हम देते हैं खंजर इसे शमशीर समझना, जितने भी मरे इससे उन्हें बेपीर समझना। आए जब जख्म तो होना नहीं दिलगीर समझना, जब तीर कलेजे में लगे सी नहीं करना, उफ मेरी जान मुंह से कभी भी नहीं करना। लो जाओ सिधारो तुम्हें अल्लाह को सौंपा, रब को ना विसारो तुम्हें अल्लाह को सौंपा, मर जाओ या मारो तुम्हें अल्लाह को सौंपा। वाहिगुरु अब जंग की हिम्मत तुम्हें बख्शे, प्यासे हो जात जामे शहादत तुम्हें बख्शे। साहिबजादा अजीत सिंह ने जो बात कही, उन्होंने ये कहा, नाम का अजीत हूं जीता ना जाऊंगा, गर हार गया हार के जीता ना आऊंगा।
भारतीय इतिहास के परिप्रेक्ष्य में ये दो सिद्धांतों का, इन दो महान सिद्धांतों का जो सुमेल चाहिए था, जो नहीं हुआ और इनको, इनके रास्ते अलग हो गए, उसकी वजह, उसका कारण, उसका निष्कर्ष हमारे सामने है। पर जब ये जंग लगा हुआ खंडा, जब ये दोधारी तलवार, जब फिर ये हिस्सा बनी, जब भक्ति और शक्ति का ये सुमेल हुआ, तब ये गुलामी की जड़ें, गुलामी की ये जंजीरें जो थी वो काटी जा सकी। और इसके बाद का जो इतिहास है वो हमारे सामने था। पर हम फिर बार बार फिर हम उस रास्ते पर लगता है हम फिर भटक जाते हैं। 1942 में ऐसे हुआ और देश के बंटवारे के बाद फिर लगभग ऐसी स्थिति हो गई, हमने फिर शक्ति अर्जित करने के बजाय हमने देखा कि फिर ऐसे रास्ते पर चले गए जिसमें भारतीय सेना की वो सूर्म गति, वो पराक्रम का रूप जो था वो फिर थोड़ा सा क्षीण हो गया। और उसका नतीजा उन्नीस सौ बासठ की भारत चीन की जंग में, भारत चीन युद्ध के बाद जो हमारे सामने आया, तब भारतीय पार्लियामेंट ने में एक मेंबर ने हमारे प्रधानमंत्री को उनको संबोधित करते हुए जो बात कही थी, तो इधर उधर की बात ना कर, ये बता के काफिला लुटा क्यों, हमें राहज़नी का गम नहीं, तेरी रहबरी का सवाल है। सो हम देख रहे हैं कि ये जो महान सिद्धांत हैं कि दोनों का सुमेल जो है उसको लेकर अगर कोई व्यक्ति शारीरिक तौर पर कमजोर है, अगर शक्ति विहीन है, तब वो अपनी अस्मिता, वो अपनी इज्जत, वो अपना शौर्य, अपने सिद्धांतों को भी वो कायम नहीं रख सकता। पर दूसरी तरफ अगर किसी में शक्ति है पर उसमें आध्यात्मिकता खत्म हो चुकी है, अगर उसमें जो सही सिद्धांतों की कमी महसूस हो गई, तब वो केवल चंगेज खान बनेगा, वो केवल एक जालिम बनेगा, वो जुल्म कर सकेगा, वो किसी के कार्य में किसी की सहायता नहीं कर सकता। इन दोनों सिद्धांतों की आपस में संयोजन करना, इन दोनों को अपने अंदर अर्जित करना, हमें अपने इन सिद्धांतों के विचार करते हुए सामाजिक तौर पर, निजी तौर पर और राष्ट्रीय रूप में इन दोनों सिद्धांतों को साथ लेकर चलना पड़ेगा। हम चाहे हम बात करते हैं, जब हम अपने संविधान की बात करते हैं, तब उसके जो हमारा चिन्ह है उसके ऊपर भी ये लिखा है सत्यमेव जयते। पर उस सत्यमेव जयते की बात करते हुए अगर ये इस सिद्धांत को केवल एक शक्तिवान व्यक्ति, शक्तिवान एक देश, शक्तिवान राष्ट्र ही ये सत्य को स्थापित भी कर सकता है, सत्य को कायम रख सकता है, सत्य के मार्ग पर चल सकता है। अगर शक्ति नहीं होगी तो सत्य पर ना चल के बल्कि एक पक्की गुलामी के तौर पर सही मायने में एक पूरी पराधीनता का उसकी आत्मा और शारीरिक तौर पर, राष्ट्रीय तौर पर जो उसका अंजाम है, जो उसका नतीजा है, वो हमने पहले भी देखा। सो ये प्रोग्राम हमने आपके सामने दिया और इस दोनों सिद्धांतों को प्रतिपादित करते हुए हमने ये आपके, आपको ये जो छोटी सी बात, छोटा सा कार्यक्रम में आपसे संबोधित संबोधित हुए हैं। हमें आशा है आप हमें अपने विचारों से अवगत कराएंगे। Info at Jas broadcasting dot com या LAMBA at Jas broadcasting dot com पर आप हमें अपने विचार लिखकर भेज सकते हैं, या आप हमें स्टूडियो के नंबरों पर seven one eight seven eight six two two five five पर आप हमें कॉल भी कर सकते हैं। सो हम एक प्रोग्राम, एक कार्यक्रम लेकर फिर आपकी सेवा में हाजिर होंगे। आप हमें अपने विचारों से अवगत कराएं। धन्यवाद।